तो मेरे भाई यह जो February का महिना होने वाला है ना सबसे बड़ी जंग जो होने वाली है वो 20,000 के करीब 5G फोन्स को लेकर होने वाली है यह 20,000 से लेकर 25,000 के अंदर है अब यह जो segment है ना गाइस काफी सारे लोग expect कर रहे है कि 5G connectivity के साथ अच्छी performance और अच्छा camera और कंबाल क भी पीछे नहीं है गाइस, Infinix के तरफ से Infinix Zero 5G smartphone भी देखने को मिल रहा है, official launch date confirm हो चुकि है teaser video सामने निकल कर आ चुक है, सारी चीजे confirm हो चुक है इस phone को लेकर, official तो इस video के नदर हम बात करने वाले है Infinix Zero smartphone के बारे में कि क्या यह smartphone Realme 9 Pro या फिर किसी और brand को टकर दे पाए मैं हूँ तो आपका दोस्ति ओम और आप देख रहे हो टेकल पर सी ओम यूडूब चैनल, चैनल पर पहली बार आवो तो भाईया सब्सक्राइब कर लिजे, बैल आक्वन को प्रेस कर लिजे ताकि ऐसी वीडियो आपसे मिस नहों हो याग, चलिए अगर बात करें Infinix Zero 5G smartphone को प्राइस हो सकती है, लेकिन अगर BCR के नीचे आता है, तो क्या ये smartphone best होगा और ब्रांट को ठकर दे पाएगा, तो अगर बात करें सबसे पहले display को ले करना, तो यहाँ पर आपको एक flat screen मिलती है, center में punch hole cutout दिया गया है, और जो punch hole cutout की size है, वो काफी चोटी है, कमाल का मिलता है, 120Hz high refresh rate का support gaming के लिए, तो अवरोल gaming के लिए काफी परफेक्ट डिस्पले हो जाती है, इसके लाओं आपको security के लिए देखने को मिलता है, face unlock के साथ में, बात करें, built quality design को लेकर तो जो look है न, जो design है, वो personally काफी अच्छा लगता है, और ओपो के Find X series से काफी हद तक match करता है, ओपो Find X 5 series से, जहां पर जो camera module है, वो थोड़ा सा उठा हुआ है, लेकिन overall look wise काफी कमाल का लगता है, black, white, blue, और यहां पर orange जैसे color आपको देखने को मिल सकते हैं, इसके लाओ गाइस की जो phone रहने वाला है, built की बात करें, तो plastic frame, plastic bag के साथ आएगा, कोई भी glass bag न अंदर देखने को मिल रहा है, तो यहां पर जो performance है, वो आपको कमाल की देदेगी, 6NM architecture के साथ में आने वाला एक power efficient chipset है, और इस chipset के साथ में अच्छी बात कि आपको DDR 5 RAM मिल रहा है, UFS 3.1 storage type दिया जा रहा है, जो कि BCR के नीचे मुझे लगता है, यह पहला smartphone हो गया है, और इस price के उपर जितने भी 5G phone आपको देखने को मिल रहा है, किसी के अंदर भी DDR 5 RAM नहीं है, UFS 3.1 storage type नहीं है, तो अगर performance को देखे, read and write speed को देखे, तो कहीं ने कहीं Infinex Zero smartphone कमाल का option होने वाला है, लेकिन यहां पर अगर software experience की बात करें, तो smartphone Android 11 के साथ हाएगा out of the box, अब इनका UI है ना XOS वो मुझे प्रसनली उतना ज़्यादा पसंद तो नहीं है, लेकिन XOS 10.1 में काफी सारी improvement की गई है, और बहुत सारे bugs को दूर किया गया है, काफी नई चीजे improvement और यहां पर add की गई है, लेकिन Infinex आप देरे-देरे hardware और software पर काफी improvement कर रही है, और जिस price के band भी brand provide करा रहा है, तो future proof smartphone हो जाता है, बाकी brands आपको इसी chipset के साथ में सास से 8 5G band दे रहे है, या फिर Qualcomm Snapdragon 695 वाला chipset इस price के उपर दे रहे है, उससे ये अच्छा chipset हो जाता है, मैं definitely कह सकता हूँ, तो यहां पर performance आपको Realme 9 Pro से अच्छी मिलेगी definitely, UFS 3.1 इस्टोरिज ट performance display design के बाद में हम बात करें, इस phone के battery को लेकर तो लंबी battery भी दी गई है, 5000 mAh यही 5000 mAh की 33W के charging का support मिलता है, सेम यही charging और battery आपको Realme 9 Pro के साथ देखने को मिलता है, तो भाई, काफी कमाल का टकर रहने वाला है, और यही नहीं, Infinix ने इस पर camera gimmicks काफी कमाल के दिया है, बैक लेकिनी को मिलता है, जो कि यह काफी कमाल की बात है, Realme 9 Pro के साथ में भी कोई भी telephoto lens नहीं मिलता है, लेकिन इस phone के साथ में कोई भी ultra wide lens नहीं दिया है, जो कि मुझे कहीं कहीं कमी लगा, लेकिन हाँ लास्ट में आपको एक फालतू 2 megapixel का AI lens बोलो, यह फिर depth sensing lens बोलो, वो इन्होंने दे दिया है, इसके लाँ आप यह 13 megapixel का जो टेली फोटो lens दिया गया है, वहाँ से आप 2X तक का optical zoom कर पाऊगे, 30X यह नहीं 30X का यहाँ पर digital zoom कर पाऊगे, जो कि काफी अच्छा है, zooming capability काफी अच्छी मिलती है इस phone के साथ में, इसके लाँ बता दू, primary lens के साथ EIS मिलता है, OIS का support नहीं मिलता है, phone के back side में आपको LED flash दिया गया है, दो-दो LED flash देखने को मिलते है, जो कि बाकी brand से स्प्राइस के उपर नहीं दे रहे हैं, तो एक अच्छी बात है, low light में आप image वगरा लेना चाओके, video वगरा लेना चाओके, तो अच्छी आपको देखन किया है, और final launch के बाद देखना होगा comparison camera का, realme 9 pro या फिर इस price के उपर जितने भी phones आएं गया, क्या उनको ये beat कर पाता है, तो मेरे एक ओड़ी यहाँ पर अगर camera अच्छा राना, तो ये phone काफी कमाल का होने वाला है, इसके लाँ भाई, फोन में कोई भी कमी नहीं है, जै 8GB RAM option का support मिलता है, 128GB storage option के साथ में, 6GB और 128GB की बेस वेरेनी की price हो सकती है, इंडिया के अंदर ना, वो 19,000 से 20,000 के करीब देखने को मिल सकती है, अगर आप 19,000 से कम सोच रहो ना, इस phone की pricing नहीं आने वाली है, definitely launch के बाद आप देख सकते हो, लेकिन guys, finally अगर बात करें कि क् इस price के उपर best हो जाता है, तो मैं definitely कहना चाहूँगा, कि launch के बाद अगर camera quality बहुत कमबाल की रहती है, तो इस price के उपर Realme 9 Pro से एक अच्छा option होगा, because यहाँ पर आपको भाई कमबाल का टेली फोटो लेंस दिया गया है, इसके लाओ जो MediaTek का Dimensity 900 चिपसेट है, वो Qualcomm Snapdragon 695 स थोड़ा आगे निकल जाता है, बहुत जादा आगे नहीं, लेकिन थोड़ा आगे निकलता है, इसके लाओ DDR 5 RAM है, UFS 3.1 storage type है, तो इन सभी चीजों को अगर मिला देना, तो कहीने कहीन Realme 9 Pro से एक अच्छा option हो जाता है, लेकिन finally देखना होगा कि software experience कैसा रहता है, यहाँ प हम specs पे आप Realme 9 Pro पे जाओगे, लेकिन मेरे recording एक अच्छा phone है, अगर Infinix update वगरा time से provide कर रहा है, सारी चीजे अच्छा रखे, camera quality अच्छी रखे, post processing software पर अच्छा काम कर दे, एक number one smartphone हो जाने वाला है, तो बस स्यार, I hope आपको यह वीडियो अच्छे लगी है, helpful लगी हो तो